आज हम बात करेंगे एक्चुअली मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि बहुत से लोगों को बहुत सी चीज़ें नहीं पता होती और वो मतलब गलत ट्रैक में चले जाते हैं, उनको इतनी नॉलेज नहीं होती। तो उसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ। एक्चुअली जो अभी रिसेंटली मैं अपने घर गया था, अपने घर में पहुँचा और वहाँ मेरी मम्मी ने मेरे को बताया कि तुम्हारे जो मामा जी हैं वो मतलब मेरे कज़न मामा जी, वो एक्सपायर हो गए हैं और <clears throat> तो मुझे बहुत हैरानी हुई और मैं, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कैसे हुए? तो उन्होंने मेरे को बताया कि वो अपनी जो पथरी का इलाज करवा रहे थे, जो उनके जो गाल ब्लैडर में जो पथरी थी उसका उन्होंने इलाज करवाना कर, करवाया था। और उन्होंने कोई ऐसी मतलब हकीम जो आयुर्वेदिक कोई दवाई ली थी और उसके लिए फिर वो और बीमार हो गए और फिर वो उनको हॉस्पिटल में लेके जाना पड़ा, सीएमसी में रहे वो, वेंटिलेटर पे रहे और उसके बाद वो एक्सपायर हो गए। तो मैं बहुत, मुझे बहुत परेशानी हुई और मैंने सोचा कि बहुत से लोगों को, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको कुछ मतलब इतनी नॉलेज नहीं होती कि हमें क्या करना है। अगर हमारे गाल ब्लैडर में अगर हमारे पथरी है तो हमें उसका कैसे ट्रीटमेंट करना है। तो क्योंकि मैं खुद हॉस्पिटल में रहा हूँ, काफ़ी साल मैंने हॉस्पिटल में काम किया है, तो वहाँ भी मैंने एक्सपीरियंस देखा है कि बहुत से लोग जो आते थे उनको वो ऐसी देसी दवाई लेते थे और मतलब उससे वो ठीक तो हो नहीं पाते, लेकिन वो उससे वो और बढ़ जाती हैं। क्योंकि जो हमारा गाल ब्लैडर होता है उसमें क्या है कि उसकी अभी तक कोई भी ऐसी दवाई नहीं बनी कि आप गाल ब्लैडर से अपनी पथरी को निकलवा लें। क्योंकि अगर आप किसी डॉक्टर के पास भी जाएंगे तो डॉक्टर आपको यही सलाह देगा कि देखो आपकी जो, आपका जो गाल ब्लैडर है उसको रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। उसके लिए एक प्रोसीजर होता है, एक ऑपरेशन होता है, जो कि आजकल बहुत ही मतलब आसान ही है, इतना बड़ा ऑपरेशन भी नहीं होता, जिसे हम कहते हैं कि दूरबीन के रास्ते हमारा ऑपरेशन कर दिया जाता है। हमारे जो पेट में छेद करके उसमें पेट में हवा भर के और दूरबीन से, दूरबीन के रास्ते से हमारा ऑपरेशन कर दिया जाता है, जो कि बहुत इतना बड़ा ऑपरेशन भी नहीं होता और आसानी से इसका ट्रीटमेंट भी हो जाता है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो इस ऑपरेशन से बचने के लिए वो सोचते हैं कि हम क्या करें, और फिर वो क्या होता है कि बहुत से लोग जो है गुमराह भी करते हैं। कुछ मैंने देखा है सोशल मीडिया पे भी और बहुत से बोर्ड भी लगे होते हैं, भारत में तो आम लगे होते हैं कि मैं कहीं दीवारों पे भी लिखा होता है कि पथरी का इलाज बिना ऑपरेशन के।
क्योंकि जो अभी तक तो ऐसा पॉसिबल है नहीं, ना ही ऐसा होता है। लेकिन फिर भी यहाँ लोग बोलते हैं कि बिना ऑपरेशन के, लेकिन बिना ऑपरेशन के इसका इलाज कोई है नहीं। तो मैं लोगों को बताना चाहता हूँ कि बहुत से लोग हैं जो ऐसे सोचते हैं कि बिना ऑपरेशन के या किसी दवाई से या किसी हकीम के इलाज से गाल ब्लैडर का जो ऑपरेशन गाल ब्लैडर का जो ट्रीटमेंट या पथरी रिमूव हो जाएगी, ऐसा नहीं है। क्योंकि जो गाल ब्लैडर होता है वो एक पाउच टाइप का होता है जो हमारे लीवर के साथ अटैच होता है और किसी कारणवश उसमें जो पथरी बन जाती है तो उसी उसे निकालना इतना मुश्किल होता है कि वो पथरी निकलती नहीं है। किसी कोई दवाई ऐसी बनी नहीं है, अभी तक ऐसी दवाई बनी नहीं है जो हमारी गाल ब्लैडर से पथरी को निकाल दे। तो उसका अगर आप डॉक्टर के पास भी, सर्जन के पास जाएंगे तो वो यही बताएगा कि आपको ऑपरेशन ही करवाना पड़ेगा। अगर आप आप ऑपरेशन नहीं भी करवाते तो उसमें फिर दिक्कत आती है, इन्फेक्शन हो जाता है, तो आगे चल के उसमें दिक्कत ही होती है, तो उसका ऑपरेशन करवाना ही पड़ता है। तो हम ये ना सोचें कि हमें बिना, अगर हम बहुत से लोग हैं जो, क्योंकि भारत में बहुत से लोग जिन जिनको नहीं नॉलेज होती, वो क्या सोचते हैं, वो किसी और से सुनते हैं कि आ, मुझे यहाँ से पता चला है कि शर्त से ही वहाँ इलाज होता है। क्योंकि मैंने देखा है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, लोग सुनते हैं, समझते हैं एक दूसरे की बात और वो चल चल देते हैं और वो दवाई खाना शुरू कर देते हैं, और जो कि ऐसा होता नहीं है। जो कि पथरी का जो इलाज है वो एक ही है। मैं यही बताना चाहता हूँ कि वो ऑपरेशन से ही होता है और इसका दूसरा कोई रास्ता नहीं है। तो और मैं यही लोगों को अवेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि सोशल मीडिया आजकल जो है उसमें हम बता सकते हैं, अपने व्यू बता सकते हैं, बहुत से लोगों को समझा सकते हैं। तो मैं ऐसे लोगों के लिए लोगों के लिए बताना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप शेयर करें और लोगों को बताएं कि हमें जो है उसका सही डॉक्टर से मिलें। क्योंकि आप अगर किसी डॉक्टर से पूछते हो, अच्छे से पास जाते हो और उससे पूछते हो कि आप इसका इलाज क्या है, तो आपको अच्छे से बताता है कि इसका, अगर आप डॉक्टर आपको नहीं भी समझाता तो आप उनसे पूछें, क्योंकि बहुत से लोग पूछते नहीं हैं और उनको भी इतना पता नहीं होता, वो और लोगों से भी पूछते हैं और कुछ लोग गलत बातें बता देते हैं कि आपका इलाज ऐसे हो जाएगा ऐसे। तो बहुत सी हमारी समस्याएं हैं जो हम गलत रास्ते में चले जाते हैं और वो उसका जो प्रभाव होता है बाद में वो नुकसान भी होता है। तो <clears throat> हमें चाहिए कि अगर हमें किसी डॉक्टर ने कुछ एडवाइस करी है तो हम उसकी बात को सुनें और समझें, और और भी आसपास जो पढ़े लिखे हैं, जो जो ठीक ठाक लोग हैं, उनसे हम पूछें किसका क्या है तो उसके अकॉर्डिंग हम जाए। ये नहीं कि कोई अगर हमें गलत एडवाइस दे रहा है कि हम देसी इलाज से आपका ये कर देंगे दवाइयों से, क्योंकि अब गाल ब्लैडर क्या, गाल ब्लैडर से तो दवाइयों से इलाज होगा नहीं तो उसका तो इलाज एक ही है और अभी तक ऐसी कोई दवाई बनी नहीं है जो गाल ब्लैडर से आपकी पथरी को निकाल दे। तो मैं लोगों को यही संदेश देना चाहता हूँ कि वो समझें और डॉक्टर की बात सुनें और बिना किसी एडवाइस के और किसी गलत काम में ना पड़ें और मेरी वीडियो को शेयर करें। और बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.